नमस्कार आप देख रहे हैं देली नूज मैं हूँ आपके साथ बिनीत राय इस समय पूरे देश भर में लोगसवा चुनाओ का दौर चल रहा है ऐसे में जगा जगाँ पर सभी पार्टियां रैलीयां करते हुई नजर आ रही हैं ऐसे में उत्तरप्रदेश के बारा बंकी में समाजवादी पार्टी के अध्यक्ष अकलेश यादो की रैली थी जिसमें बहुत ही एक हैराण करने वाली वाक्या देखने को मिला वो वाक्या क्या था आए बताते हैं अपनी इस पूरी खबर में दे रहा था जिसे अखिलेश के साथ देखकर लोग हैरान और परिशान हो गए लेकिन कुछी देर बाद अखिलेश यादों ने उसकी असलियत पर से परदा उठा दिया अखिलेश यादों ने चुटकी लेते हुए यहां तक जनता से यह भी कहा कि अब तो इनका भी समर्थन म बारा बांकी आपको बता दे कि अखिलेश यादों शुक्रवार को जनसभा को संबोधित कर रहे थे उस दौरान अखिलेश ने कहा बारा बांकी समाजवादियों का गढ़ रहा है और आपको चौकिदार को भी हटाना है और साथ में ठोकिदार को भी हटाना है अखिलेश य यादों ने शनिवार को एक ट्वीट जारी करते हुए कहा कि हम नकली भगवान तो नहीं ला सकते हैं पर एक बाबा जी जरूर लाए हैं ये हमारे साथ गोरकपुर छोड़ प्रदेश्ट में सबको सरकार की सच्चाई बता रहे हैं आपको बता दे कि ये कोई पहला मौका नहीं है जब योगी का हमशकल शक्स को अखलेश यादों के मंच पर देखा गया हो इससे पहले फैजा बाद की चुनावी जनसभा में भी अखलेश के साथ ये सक्स मौजूद रहे थे अखलेश ने 12 बंकी में आगे कहा कि कॉंग्रेस के लोग कह रहे हैं कि हमने जान बोच कर कमजोर प्रत्याशी लड़ाए हैं उन्होंने प्रधान मंतरी नरेंदर मोधी पर भी तंज कस्ते हुए कहा कि बोरी से चोरी हो रही है और नवजवान की नौकरी चोरी हो गई है जो लोग चाय वाला बनकर आये थे अब वो चावकिदार बन गए हैं वहीं उत्तर प्रदेश के मुख्यमंतरी आधित्यनात्य योगी को आड़े हाथ लेते हुए अखलेश ने ये भी कहा कि ठोको नीती से कानून व्यवस्ता ठीक कर रहे थे लेकिन उन्होंने कोई भी वादा पूरा नहीं किया और उल्टा विकास को और रोक दिया साथी साथ नफरत फैलाने का काम भी किया अब देखना यही होगा कि अख्रेश यादो के इस दाव का बीजेपी पर क्या असर पड़ता है और इसका क्या जबाब देते हैं उत्तर प्रदेश के मुख्यमंतरी आधित् तब तक के लिए देखते रहिए आप लोग देली नियूज और हमारे चैनल को लाइक और सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी न भूलें नमस्कार